आप सबका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल math Alam में। आज के हम इस वीडियो में पढ़ेंगे 14.2 का क्वेश्चन नंबर टू, जो कि टेंथ क्लास का है। तो इस क्वेश्चन में हम लोग आज देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है निम्नलिखित आंकड़े 225, यहाँ पे 225 बिजली उपकरण के परीक्षित जीवन काल, ये घंटों में दिया हुआ है। यहाँ पे जो है जीवन काल और बारंबारता दोनों दिया है। उपकरणों की बहुलक जीवन ज्ञात कीजिए, जीवन काल ज्ञात कीजिए। ये जो है हम लोग को बहुलक निकालना है इस क्वेश्चन में। इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे जीवन काल में घंटों में दिया है और यहाँ पे जो है बारंबारता दिया है। तो बारंबारता से जो है हम लोग सबसे पहले जो सबसे बारंबारता निकालने का जो नियम है, यहाँ पे जो है एफ वन निकालने का, तो जो सबसे बड़ा होता है उसको हम लोग क्या मानते हैं, एफ वन मानते हैं। को एफ वन मान लिए और उसके जस्ट नीचे जो है एफ टू मानते हैं, तो अड़तीस एफ टू हो गया। एफ वन से पहले क्या पड़ता है, एफ जीरो, तो एफ जीरो एफ वन के ऊपर मान लेंगे, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे जो है एफ वन जो हम लोग माने हैं, इसके जस्ट सामने ये जो है यहाँ पे सामने अस्सी है, तो अस्सी और साठ में सबसे कम कौन है, इसमें कम कौन है, तो साठ कम है, तो इस साठ को जो है हम लोग एल मान लेते हैं। इसको हम लोग क्या मान लेंगे, एल मान लेंगे। तो यहाँ पे जो है, और ये कितने की अंतराल से चल रहा है, बीस, चालीस, साठ, अस्सी, यानी बीस के अंतराल से चल रहा है। तो हम लोग एच क्या मान लेंगे, एच में क्या होता है जी, वर्ग अंतराल हिंदी में बोलते हैं। तो एच हमारा हो रहा है बीस, एफ वन मान यहाँ पे माने हैं हम लोग इकसठ, और एफ टू माने हैं हम लोग अड़तीस, और एफ जीरो माने हैं एफ जीरो हम लोग बावन। ये जो है हम लोग निकालिए। अब उसके बाद हम लोग बहुलक निकालने के लिए फार्मूला निकालते हैं। तो बहुलक का फार्मूला क्या होता है उसको हम लोग लिखेंगे। बहुलक, बहुलक, बहुलक में यहाँ इंग्लिश में क्या होता है, मोड। इसका फार्मूला क्या होता है, एल प्लस, यहाँ पे हो गया L plus F one minus F zero बट्टा, यहाँ पे भी हम लोग सेम लिखेंगे F one minus F zero minus F two कर देंगे। जब यहाँ पे टू करेंगे तो इधर भी गुणा में टू कर देंगे। उसके बाद इसको इंटू क्या हो गया आपका एच। अब एच जो है यहाँ पे हम लोग एच भी निकाल लिए हैं। अब इस फार्मूला में जो जो है उसको पुट करते हैं यानी रखते हैं। तो एल हमारा कितना आया है साठ, तो साठ रख लेते हैं। फिर प्लस है, प्लस एफ वन कितना है हम लोग का, एफ वन है इकसठ, यहाँ पे भी लिखे हैं इकसठ, माइनस एफ जीरो कितना है हम लोग का बावन बट्टे इकसठ माइनस बावन एफ जीरो, और फिर माइनस एफ टू कितना है हम लोग का, एफ टू अड़तीस, अड़तीस, और एफ टू में दो से गुणा है, एफ वन में दो से गुणा है तो दो। उसके बाद गुणे में क्या है एच, तो एच का वैल्यू हम लोग का कितना है ट्वेंटी, इसको भी रख लेते हैं। उसके बाद हम लोग इसको सोल्व करते हैं यहाँ से, तो यहाँ लिख लेते हैं क्योंकि नीचे आप लोग को नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ पे जो है हम लोग लिख लेते हैं कि क्या क्या हो रहा है। तो इसको साठ, ये वाला साठ प्लस यहाँ पे इकसठ में से बावन में से इकसठ घटेगा तो हमारा कितना बचेगा नाइन, तो नाइन लिख लेते हैं। उसके बाद ये जो है इकसठ यहाँ पे जो है तो इसको हम लोग गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो से एक सौ बाईस बाईस। उसके बाद हम लोग माइनस में है तो माइनस बावन और अड़तीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा हम लोग का, बावन और अड़तीस जोड़ेंगे तो हम लोग का आएगा नाइन्टी यानी नब्बे, नब्बे हो गया। उसके बाद गुणा में क्या है हम लोग का बीस। अब इससे जो है इसको हम लोग घटा लेते हैं तो साठ प्लस नौ बट्टा इसको घटाएंगे तो आ गया हम लोग का बत्तीस, बत्तीस गुणे बीस, इसको कैंसिल करते हैं तो सोलह दूना बत्तीस, दस दूना बीस और फिर आठ दूना सोलह और फिर पाँच दूना दस, बच गया नौ पाँचे पैंतालीस यानी साठ प्लस पैंतालीस बट्टा आठ, इसको कैंसिल करेंगे तो फाइव, तो आठ पाँच चालीस और पाँच बच गया तो आठ पाँच चालीस और सिक्स टू, यहाँ पे फाइव पॉइंट सिक्स टू आ गया। अब इसको जोड़ेंगे तो साठ plus five plus six two, अब इसको जोड़ेंगे तो कितना आ गया, साठ और पाँच पैंसठ पॉइंट सिक्स टू, यही हमारा जो है बहुलक निकल गया। ये हो गया हम लोग का आंसर। मुझे आशा है कि आप लोग को ये क्वेश्चन जो है समझ में आया होगा और इस तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक हमारा वीडियो पहुंच सके और आपका टाइम पर पढ़ाई हो सके, क्योंकि लॉकडाउन में आपके पढ़ाई नहीं हो रहा है अच्छा से। तो इस पर जो है हम लोग एक और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अभी इस पर डालेंगे, उसको आप जो है कमेंट में करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। धन्यवाद।